बात करने के लिए लॉगिन करें www.astrotak.com।
दोस्तों नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर श्रीपति त्रिपाठी। देवगुरु बृहस्पति इस राशि में होने जा रहे हैं अस्त। 19 फरवरी से इन राशि वालों की बढ़ेगी मुश्किलें। आइए इस वीडियो के माध्यम से जानते हैं कि वैदिक ज्योतिष में किसी ग्रह के अस्त होने का प्रभाव सभी 12 राशियों पर पड़ता है। हर राशि का अपना स्वामी ग्रह होता है। 19 फरवरी 2022 को शनि की स्वराशि कुंभ राशि में देवगुरु बृहस्पति अस्त होने जा रहे हैं, यानी इस अवधि में guru grah का प्रभाव कम हो जाएगा। वैदिक ज्योतिष में guru grah विस्तार, भाग्य, ज्ञान, गुरु, धर्म, विवाह, संतान, वृद्धि आदि का कारक ग्रह है। ये धनु और मीन राशि के स्वामी हैं। जातक की जन्म कुंडली में guru grah की स्थिति मजबूत होने पर व्यक्ति को शुभ फलों की प्राप्ति होती है। आपको बता दें कि guru grah का जो अस्त का समय है, इसका जो टाइमिंग है, वह 19 फरवरी को देवगुरु बृहस्पति सुबह में ग्यारह बजकर तेरह मिनट पर कुंभ राशि में अस्त होंगे। 20 मार्च 2022 को सुबह में नौ बजकर पैंतीस मिनट पर फिर इसी राशि में समान अवस्था में ये आ जाएंगे। जानिए गुरु अस्त का किन राशियों पर क्या प्रभाव पड़ेगा, आइए बात करते हैं इस वीडियो के माध्यम से। मेष राशि के जातकों के लिए गुरु अस्त शुभ नहीं माना जाता है। इस दौरान आपको कार्यस्थल पर परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है, खर्चों में वृद्धि हो सकती है, जीवन साथी के साथ आपको तनाव हो सकता है, मानसिक तनाव का आप शिकार हो सकते हैं, इसलिए इससे बचने का आप प्रयास करें, यथोचित उपचार करें। दूसरी जो राशि है वह वृषभ राशि है। वृषभ राशि के जातकों के इस अवधि में मन की इच्छाएं पूरी रह सकती हैं। नौकरी में बदलाव का विचार कर रहे हैं तो फिलहाल टाल दें। इस दौरान व्यापार में मंदी आ सकती है, जीवन साथी के साथ अनबन हो सकती है। खासकर आपको बता दें कि सेहत का पूरा ध्यान रखें। अगली राशि जो है वह मिथुन राशि है। मिथुन राशि वाले को करियर में मुश्किलों का सामना करना पड़ सकता है। इस दौरान बनते काम में थोड़ा समय लग सकता है या यूं कहें तो बिगड़ भी सकते हैं। आर्थिक तंगी का सामना करना पड़ सकता है। पारिवारिक मुश्किलों के कारण मानसिक तनाव हो सकता है। अगली जो राशि है वह कर्क राशि है। कर्क राशि वालों के लिए गुरु का अस्त होना शुभ संकेत नहीं दे रहा। इस दौरान कार्यों में सफलता पाने के लिए आपको अधिक से अधिक मेहनत करनी पड़ सकती है। आर्थिक परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। आपको खासकर बता दें कि जीवन साथी के साथ मनमुटाव हो सकते हैं। खान पान का आप विशेष ध्यान रखें, हमेशा गर्म भोजन का प्रयास करें, अन्यथा परेशानियां हो सकती हैं। आइए इस वीडियो के माध्यम से जानते हैं कि क्या है इसका उपाय। गुरुवार के दिन ओम भ्रीं बृहस्पति नमः का 108 बार आप जप, जप करें। गुरुवार के दिन पीली वस्तु में जैसे सोना, हल्दी, चने की दाल और आम आदि का दान करें। गुरुवार के दिन भगवान विष्णु को बेसन के लड्डू का भोग लगाएं। इससे भगवान विष्णु प्रसन्न होते हैं और इनका आशीर्वाद प्राप्त होता है। guru grah भी ठीक होते हैं। गुरु दोष को खत्म करने के लिए गुरुवार के दिन व्रत रखें, साथ ही पीले वस्त्र पहने और बिना नमक का भोजन करें। भोजन में आप पीले रंग की चीजें जैसे बेसन, लड्डू या फिर आम को आप शामिल कर सकते हैं। अगर आपके कुंडली में गुरु के दोष को समाप्त अगर आप करना चाहते हैं तो गुरुवार को स्नान से पहले पानी में एक चुटकी हल्दी डालकर स्नान करें। स्नान के बाद ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः मंत्र का आप जप करें। अगर आपको वैदिक मंत्र आता है या वैदिक मंत्र की आप पूजा पाठ करना चाहते हैं तो निश्चित रूप से आपको बता दें कि आप जो है रुद्राभिषेक करें। रुद्राभिषेक के साथ आप रुद्राभिषेक का जो रुद्राष्टाध्यायी का जो पांचवा अध्याय है आप उसका पाठ करें, निश्चित रूप से आपको लाभ मिलेगा। उसका मंत्र है कि आपको बता दें कि रुद्राष्टाध्यायी के मंत्र को पाठ करते हुए जितनी शुद्धता है उस शुद्धता के साथ आपको बेहतरी से पूजा पाठ करना चाहिए। और अगर संभव हो, अगर रुद्राभिषेक कर, आप करा लें तो ज़्यादा बेहतर, अगर नहीं तो शिव पंचाक्षर स्तोत्र का पाठ भगवान भोले शंकर की उसमें सारे उनके बारे में बताया गया, भगवान कैसे प्रसन्न होते हैं। नहीं तो तुलसीदास जी ने आजीवन जो है कामत पर्वत पे चित्रकूट में बैठ के भगवान भोले शंकर की आराधना की, पूजा पाठ की और वहीं पे रामचरितमानस का इन्होंने वहीं पे रामचरितमानस लिख डाला। तो तुलसीदास आजीवन जो है आपको रुद्राष्टकम का पाठ करे। रुद्रा रुद्राष्टकम का पाठ करने से, शिव जी की पूजा करने से शिव प्रसन्न होते हैं, देवगुरु प्रसन्न होते हैं और अनुकूलता होती है। संभव हो तो आप या तो पाठ करें या श्रवण करें। जैसे शिव तांडव स्तोत्र का भी पाठ अगर करते हैं तो ज़्यादा लाभ मिलेगा, अन्यथा अगर नहीं कर पा रहे हैं तो निश्चित रूप से इसका जो है आप अब घर में इसका श्रवण भी करें। लिखा है कि यह पूजन पठति प्रदोषे, यह यह पूजन पठति प्रदोषे तस्य स्थिराम रथ गजेंद्र तुरंग युक्ताम लक्ष्मीम सदैव सुमुखीम प्रददाति शंभु। आपको बता दें कि लिखा हुआ है कि भगवान भोले शंकर की कृपा के लिए, मतलब guru grah की भी अनुकूलता के लिए, जो भी शाम के समय अब प्रदोष काल में, प्रदोष काल किसको कहते हैं? जैसे सनसेट हो रहा है उस समय आप अगर शंकर जी की पूजा पाठ करते हैं तो लिखा है कि यह पूजनमिदम पठति प्रदोषे, जो पूजा पाठ सायंकालीन करता है, भोले शंकर का रुद्राभिषेक, भोले शंकर की पूजा पाठ, आराधना, अभ्यर्चना, साथ ही गीत गायन मंत्रोच्चार करता है, तो उसके दरवाजे पे क्या क्या होता है। देखिए मेरा शास्त्र क्या कहता है, रावण ये जो है शिव तांडव में क्या लिखा है, लिखा है कि यह पूजनमिदम पठति प्रदोषे तस्य स्थिराम रथ गजेंद्र तुरंग युक्ताम लक्ष्मीम सदैव सुमुखीम प्रददाति शंभु। मतलब जो सायंकालीन अपने दरवाजा पे, अपने घर पे भोले शंकर की आराधना, पूजा पाठ, अभ्यर्चना करता है, तो उसके दरवाजे पे आज के समय में गाड़ी, हाथी, घोड़े और उन्नति के जो भी ऐश्वर्य के चीजें वह सभी रहते हैं। और साथ ही लिखता है कि उनके साथ साथ जो है लक्ष्मी चलती हैं और निश्चित रूप से घर में लक्ष्मी का वास होता है और अलक्ष्मी का नाश होता है। तो सायंकालीन पूजा पाठ करने से ये जो आपको ग्रह की जो अनुकूलता नहीं मिल पा रही है, परेशानियां जो हो रही हैं, निश्चित रूप से सायंकालीन पूजा पाठ करते हुए निश्चित रूप से केले के दो केले के जड़ आप अपने घर में बालकनी में जरूर लगाएं। अगर आप फ्लैट में रहते हैं तो सायंकालीन आप उसमें अगरबत्ती जलाएं, वहाँ घी का बत्ती जलाकर और निश्चित रूप से इस पाठ का श्रवण करें। आप देखें आपको उन्नति आपकी होने लगेगी और घर में के साथ साथ आपकी चतुर्विध उन्नति होगी। आप सब यूं ही बने रहें। मिलते हैं अगले वीडियोज के साथ, तब तक के लिए दीजिए मुझे इजाज़त। अगर आपने यह चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट्स करें। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। नमस्कार।